मेहनत का फल हमेशा मीठा ही होता है और अगर मेहनत सही दिसा में की जाए तो उसका फल कुछ जादा ही मीठा होता है अरे मैं आपसे कोई मजाक नहीं कर रहा बलकि यह तो हकीकत है आपको रहर की खेती का पिछला वीडियो याद है न तो फिर दीदियों की की गई मेहनत भी याद होगी यह देखिए सही दिशा में की गई मेहनत का फल कितना सुन्दर दिख रहा है यह पौधा और इनकी कोमल पत्तियों को तो देखिए देखते ही मन खुश हो जाता है लेकिन मेहनत का पूरा फल मिलना अभी बाकी है कहते हैं न कि कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है जी हां बिलकुल सही सुना आपने आज हम रहर की अच्छी फसल पाने के लिए उसकी कोमल कपोलों या यू कहें उसके उपरी तने की तोड़ाई करेंगे इससे पहले कि मैं आपको इसकी पूरी विधी बताऊं आईए एक बार फिर देखते हैं कि रहर की खेती में हमें किन-किन चरणों से होकर गुजरना पड़ता है खेत की तयारी बीज का चुनाव एवं उक्चार बीज की रोपाई कपोलों की तुड़ाई उक्ठा या पौधा सूखने की बीमारी से बचाओ फल छेदक कीड़े से बचाओ फसल की तुड़ाई एवं भंडार रहर की खेती की इसी विधी का पालन हमारी दीदी भी कर रही है आए सबसे पहले देखते हैं कि पिछले वीडियो बीज या पौधों की रोपाई में से दीदी को कितनी बाते याद है दीदी सबसे पहले रोपाई के लिए उपचारित एवं अंकुरित बीज का परियोग करनी चाहिए दूसरा मेर पर एकक मीटर की दूरी में दो-दो बीज रुपनी चाहिए तिसरा दो इंच की गहराई में बीज को रुपाई करनी चाहिए चोधा पौधा लगाने समय हमें ध्यान रखना चाहिए कि पौधा स्वस्थ हो और आंत में पौधा लगाने के बाद आसपास की मिट्टी को हलके हाथ से दबा देना चाहिए सीखने का जजबा और अच्छी फसल की चाहत यह अगर आपके मन में भी होगी तो आपको भी ये बाते यूँ ही याद हो गई होगे अब आप भी सोच रहे होगे कि रहर के कपोलों की तोड़ाई क्यों करते है इस तोड़ाई से क्या फायदा होता है जानना चाहते हैं आप तो यह रहा आपके सवालों का जवाब देखिए अगर आपको अरहर की फसल की उपज अधिक लेनी है अच्छी फसल लेनी है तो इसके कपोलो की दो बार तोड़ाई करना बहुत आवश्यक है कपोलो को ऊपर से दो तीन इंच ऊपर से दो बार तोड़ा जाता है पहली तोड़ाई पौधे उगने के करीब 35 दिन बा करती हैं और पूरा पौधा बड़ा हो जाता है जिसका मतलब है अधिक फल और अधिक फूल और अधिक उपज आप इस प्रक्रिया को करके फसल की अच्छी उपज ले सकते हैं और अरहर से काफी लाव कमा सकते हैं देख रही हो पौधा कितना स्वास्त और सुंदर दीख र रहा है हां मस्त इसलिए है क्योंकि हमने इसकी खेती बिधी पुर्वक की है दिदी एक बात बताईए कुछ दिन पहले उगे हुए दो पाउधों में से एक पाउधा क्यों खाल रहे थी वह इसलिए कि तुम्हें याद है पिछले वीडियो में बताया गया था कि गढ़े में दो बीज लगाना है हां दिदी हमको बिल्कुल याद है कि हम दो ही बीज लगाया थे शम mieć बताया आथा कि ड़ी इसलिए लगाते हैं एक खराब हो जाए तो दुसरा निकल आह दिदी हमें ये भी बताया था अब अगर दोनों बिज में से कोई भी खराब नहीं हुआ और द और उहां प्रयापत मात्रा में जगा मिलेगा तो हवा, पानी, खाद, पोषन ज़्यादा मिलेगा। बिल्कुल सही दिदे, दोनों पौधा एक साथ रहेगा तो दोनों female नहीं बढ़ेगा। जितना की उसको बढ़ना चाहिए Бिल्कुल सही। यहाँ वीडियो रोक कर चर्चा करें उगे हुए दो पौधों में से एक पौधे को हटाना क्यों जरूरी है 35 दिन के आसपास पौधा की उचाय तेड़ फिट हो जाती है हाँ देदी तभी उसकी तुड़ाई करने चाहिए तुड़ाई करते समय एक बात का ध्यान रखना चाहिए इसकी तुड़ाई का भी नियम है क्या देदी देदी खाना खाने से लेकर पानी पीने तक का नियम है तिसका नियम नहीं होगा क्या ठीक है देदी फिर बताए क्या है ओ नियम कपोलो की तुड़ाई करते समय हमें सौधानी से पोदो को पकड़ कर किसी धरदार हथियार जैसे चाकू काईची या फिर बिलेड से दो इंच उपर से काटकर अलग कर देना चाहिए जैसे हम चाना में करते हैं वैसा ही ना करनी है देदी हाँ हाँ बिल्कूल वैसा ही लेकिन ध्यान रखना चाहिए कि पोधा को कोई नुकसान नहीं पहुँचे और पोधा उखड न जाए हाँ देदी इसे हम लोग बहुत ध्यान से करेंगे ठीक है चलो चलो कपलो की तुड़ाई करते हैं देदी यह सारे पाधों की कपोलो की तुड़ाई हो गई है हाँ आज से लगबग एक महिने के बाद नहीं सखाओं की कपोलो की तुड़ाई करेंगे जैसे हम अभी किये हैं वैसे ही न करना होगा देदी हाँ हाँ बिलकुल वैसे ही जब हम कपोलो की तुड़ाई करेंगे तो बगल से नहीं सखाओं निकल आएंगे हाँ देदी इससे हमारा पौधा बड़ा और घाना भी हो जाएगा कपोलो की दोनो तुड़ाई के बाद रहर के पौधों में जीवामरित का प्रियोग बहुत जरूई है प्रती पौधे 100 मिलिलीटर यानि लगभग एक कप जीवामरित का प्रियोग पौधों की जड़ों के पास डाल कर करें ध्यान रहे जीवामरित के प्रियोग से पहले पौधों के जड़ों के पास नमी हो और जीवामरित डालने से पहले जड़ों के आसपास के मिट्टी को भुरभुरी करने कपोलों की तुड़ाई के बाद जीवामृत के प्रयोग से पौधों को भरपूर पोशन मिलेगा और उसमें अधिक संख्या में शाखाये निकलेंगी यहाँ वीडियो रोक कर चर्चा करें उपरी तने या कपोलों की तुड़ाई कब-कब करनी चाहिए एवं इससे क्या फायदा होता है तथा कपोलों की तुड़ाई के समय जीवामृत के प्रयोग की क्या विधी है अब यही बाते करते रहोगी कि घर चल कर बच्चे को खाना भी खिलाओगी चलो चलो दीदी, मेरी बेटी का इस्कुल साने का समय हो गया है चलो चलो, चलते हैं रहर की खेती में आपके धैर की भी परिक्षा होती है केत की तैयारी से लेकर फसल की तुड़ाई तक लगभग 9 महीने का समय लगता है नौ महीने बाद रहर की जवरदस्त फसल देखकर आपको भी कुछ वैसी ही खुसी मिलती है जैसे एक मा को अपने बच्चे को जन्म देकर मिलती है आप भी उस मा की तरह अपने बच्चे यानी रहर को देखकर अपनी सारी जीतोड मेहनत भूल जाएंगी तो आईए अब मैं आपको रहर के एक विशेश गुण के बारे में बताता हूँ छिलके वाली रहर की दाल को पानी में भीगो कर उस पानी से कुला या गरारा करने से मुह के छाले जल्दी ठीक हो जाते हैं रहर के इस गुण के बाद अब अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि रहर का पौधा सूखने की बीमारी से इसका बचाओ कैसे किया जाता है। रहा, तब तक आप 5-7 किलो नीम के बीज या नीमोली की बेवस्था करके रखिएगा। कपोलों की तुड़ाई में समझोता न करने वाले बिंदू। कपोलों अर्थात पौधों के उपरी तने की पहली तुड़ाई रोपाई के लगभग 35 दिन बाद या पौधा के देड़ फिट के हो जाने पर करें। उपरी तने की दूसरी तुड़ाई पहली तुड़ाई के लगभग एक महीने बाद करें। तुड़ाई के लिए धारदार वस्तु जैसे चाकू, बलेड या कहची का प्रयोग करें। पौधे की हर शाखा या डाली को तने के उपर से लगभग 2 इंच भाग काटकर अलग कर दे। ध्यान रहे कि तुड़ाई या कटाई करते समय पौधे को किसी प्रकार का नुकसान न पहुँचे एवं पौधा उखडने न पाए। करदा हुँचे की हर शाखा।